नमस्कार मैं योजना आज मैं बणाँगी उत्रखन का पारंपर इपकवान जो पुय और सिंगल के नाम से जाने जाता है से इसे हर शुपकाममें बनाते हैं तो चलिए बनाते हैं पुय ॉर सिंगल. इसे बनने से और इसे खस्ता बनाने के लिए हम दालेंगे दो से तीन बड़े चम्मज घी पहले हम इसे मिला कि देख लेंगे देखिए मैंने इसको भी मिक्स कर लिया है यह दो बड़े चमज घी से मेरा बन गया है अब मैं इसको ऐसे बदा की देखूंगी यह बद रहा है ना इस तरीके से तो यह हमारा बिल्कु पॉफेक्ट दला हुआ है अब हम इसमें मिला लेंगे एक कर्टोरी से थोड़ा सा कम द चीने आप छीनी अपने स्वात के नुसार कम या जादा करशकते हैं अब हम इसको मिक्स करके देखें गैंगे अ के देखे मैंसे देखिए मैने इसे दधी के संग अच्छा cabeça कर लिया है इसकी कंसेस्टेंसी रही यह का हो रहा है तो अँढ़ जादा थिक लग दग रहा है है तो हम इसमें थोड़ा सा दूट मिलाएंगे, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, देखिए यह मैंने अच्छी से थोड़ा सा दूट डाला है, मैंने, दो बड़े चम्मच करी दूट डाला होगा, इसकी कंसिस्टेंसी देखिए इस तरीक से होना चाहिए, और अब हम इसको दो से तीन घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, देखिए बैटर को रखे वे लगभग तीन घंटे हो गए हैं, और यह इसकी कंसिस्टेंसी देखिए यह ऐसी हो रही है, जब मैंने इसको देखा तो यह ड्राय हो रहा था, मैंने इसमें थोड़ा दूद मिलाके इसको कर दिया है, अगर आपको ड्राय लगे तो आप इसमें थोड़ा थोड़ा दूद डाल के देख लीजिए और इसको कंसिस्टेंसी में लेके आईए, इसकी कंसिस्टेंसी इस तरीके से होनी चाहिए, और अब इसको बनाने के ताहिए, सिंगल बनाने के लिए, मैं यह दूद देखे, मैंने इसको दूद की ठाली में डाल दिया, इस तरीके से, अब मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पर कट कर्लूँगे, मैंने इस तरीके से, मैंने कड़ाई में यह तेल गरम करने के लिए रख दिया था, पले न चाहिए, सिंगल बनाना शुरू करते हैं इसे ऐसे घुमाते जाना है घुमाते वे बनाना है देखिए अब यह थोड़ा सा कलर चेंज हो गया इनका तो अब हम इसको कलर देंगे देखिए यह हमारे सेंगल बनके त्यार हो रहे हैं हम इसको निकाल देते हैं हमारे सिंगल बनके त्यार हो गया है अब हम बैटर सेम ही रहेगा सेम बैटर से अब हम पुए बनाएंगे अब हम इसको थोड़ा सा पलट लेंगे देखिए हमारे पुए बनके त्यार हो गया है इनका कलर चींज हो गया देखिए किता प्यारा सा कलर आए अब हम इनको निकाल लेते हैं देखिए मेरे पुए शिंगल बनके त्यार हो गया है आप भी बनाईए और त्योहारों का अनद उठाईए